आज हम बनाएंगे फेमस इंडियन स्रीट फूड रेसिपी पाउबाजी पाउबाजी सुनके बिल्कुल घबराईए मत हमें बिल्कुल सिंपल तरीके से बनाएंगे आपको पता भी नहीं चलेगा आपकी पाउबाजी कब बन कर त्यार हो गई तो चलिए आये बनाते हमारी र आज पांच कटेवी टेमाटर थोड़ी सी मतर तीन हरी मिर्च ये वेजी टेबल्स जो मैंने बॉइल करके रखी है दो आलू हाफ मीडियम साइज गोबी दो गाजर दो शिमला मिर्च इनको कूकर में बॉइल करने के लिए पांच से चार कप पाने डाले और इसको दो सीटी तक पकाएं और पांच मिनिट के लिए ऐसे छोड़ते हैं नेक्स अमको चाहिए जिंजर गालिक पेस्ट मसालों में एक चमच कश्मीरी लाल मिर्च एक चमच गरम मसाला आदा चोटी चमच हल्दी एक बड़ी चमच धन्या पाउडर दो बड़े चमच पावभाजी मसाला और हरा धनिया जो हम एंड में डालेंगे अब अब अपनी कडाई में डॉल जआ तीन बड़ी चमच और इसको अच्छे-से गरम कर लेए rocket का अब हमारी ओं गरम होचुका अब अब मिसमे डालेंगे हमारे प्यास चली पukाले है कि अब इसमे इसमे आट कर लेर जिंजर गाल अब हम इसमें अपने ग्रीन चिली एड़ करेंगे और मटर डाल देंगे इसको अच्छे से मिक्स करके तीन से चार मिनट के लिए अब हम इसमें हमारे टामाटर एड़ करेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लें अब हम इसमें आज़ी छोड़ी चम्मच नमक कर लेंगे ताकि हमारे टमाटर जल्दी पक जाया और इसको मिक्स करके 3-4 मिनट के लिए ठख देंगे तब तक जो हमारी बॉइल वेजिटेबल है उसको हम अच्छे से मैश कर लेंगे चार मिनट हो चुके हैं अब हम इसको अच्छे से हिला कर ऐसे हल्का सा मैश करके फिर से दो मिनट के लिए ढगतेंगे अब हम इसमें हमारे मसाले अड़ करेंगे अब हमने इसमें पावफाजी मसाले डाल देया हम बासी मसाले डालेंगे और इसको मिक्स कर लें तब इसमें नमक एट करें नमक अपने अनुसार डालें और इसको mix कर लें अच्छे से और एक से दो मिनट के लिए धख दें ग्यास को low flame पे करके हम इसमे मारी boiled vegetable टालेंगे mash करके और इनको अच्छे से mix करें अब एक मिनट के लिए इसको ऐसे धखके रख दें अब हमने इसमें तीन से चार कप पानी एड़ कर दिया अब इसको अच्छे से मिक्स करके इसको दस मिनट तक पका है पांच मिनट हो चुके हैं एक बार इसको अच्छे से फिर से मिक्स करके हल्का हल्का सा मैश करके इसको पांच मिनिट के लिए और ढगते हैं अब इसको मिक्स करके इसमें बटर राइट करने कई लोग भाजी को सिर्फ पूरे बटर में बनाते हैं हमने इसमें और बटर दोनों का यूज कर रहा है हमारे वाजी पूरे बनके त्यार हो चुकी है अब हम इसमें धनिया डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब हमारे पाओ को आप बीच में से अच्छे कट कर लें और बटर में अच्छे तरीके से शेक लें इनके उपर भाजी मसाला डालें थोड़ा सा धनिया और इनने अच्छे से सेक लें हमारी पाओ भाजी अब बिल्कुल बनकर त्यार हो चुकी है सो यह है मेरी रेसिपी अब आपको जब भी पाओ बाजी है कुछ चट पटा खाने का मन करेगा पराम से अपने घर बे बना सकते हैं मेरे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें शेयर करें कमेंट पर बताए आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी थैंक्स वर वाचिंग